हेलो डियर स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आई। क्वेश्चन क्या बोला, if x plus y plus z equal to 2022 and one upon x plus one upon y plus one upon z equal to one upon 2022, find one upon x to the power 2023 plus one upon y to the power 2023 plus one upon z to the power 2023। तो हमें यहाँ पर देखिए दो चीज़ दिया हुआ है गिवन। हमें यहाँ पर x plus y plus z इसकी ये वैल्यू दी हुई है और दूसरा हमें यहाँ पर one upon x plus one upon y plus one upon z equal to one upon twenty twenty, ये दो चीज़ यहाँ पर दो इक्वेशन दिए हुए हैं, ठीक है ना, गिवन है। हमें यहाँ पर इसकी वैल्यू Find करनी है, ठीक है, कि इसकी यहाँ पर वैल्यू क्या होगी। आप यहाँ देख सकते हैं डिनोमिनेटर में एक्स वाई और जेड पर पावर दिया हुआ है 2023, ठीक है। तो इन सब का सम हमें यहाँ Find करना है और इस क्वेश्चन को मैं आपको 2nd method से सॉल्व करके दिखाऊंगी। फर्स्ट मेथड से मैंने सॉल्व करके आपको वीडियो जो है मैंने बना के दिखा दिया है, आप देख लीजिएगा। आज मैं इसको 2nd method से सॉल्व करके दिखाऊंगी। तो चलिए इस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करके आपको दिखाता हूँ। हमें गिवन क्या दिया, हमें गिवन दिया x plus y plus z equal to 2022 और क्या दिया है given one upon x plus one upon y plus one upon z equal to one upon twenty twenty two. ये गिवन है, ठीक है, इसको मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ये गिवन दिया हुआ है। हमें क्या Find करना है, वन अपॉन एक्स का power 2023 plus one upon y का power 2023 plus one upon z का पावर 2023, इसकी क्या वैल्यू होगी, ठीक है। तो जो गिवन दिया है उससे हम पहले इसको, इसी के हेल्प से हम इसकी वैल्यू Find करेंगे। तो इसको इक्वेशन फर्स्ट मानिए, इसको इक्वेशन सेकंड मानिए, ठीक है। तो फ्रॉम इक्वेशन सेकंड हम इक्वेशन सेकंड से क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए इक्वेशन सेकंड क्या है, one upon x plus one upon y plus one upon z equal to one upon twenty twenty two दिया हुआ, ठीक है। अब हम इसका क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। तो इसका एलसीएम लेंगे तो डिनोमिनेटर में क्या आएगा, एक्स वाई जेड, ठीक है। और क्या होगा यहाँ पर, y z plus x z plus x y, ये आएगा, ठीक है, equal to one upon twenty twenty two. Simple मैंने इसका एलसीएम लिया, ठीक, किसका, सेकंड इक्वेशन का, ठीक है। एलसीएम लेने पर हमारे पास ये है, आप देखिए हम क्या करेंगे कि ये जो न्यूमरेटर है ना इसको ऑर्डर में लिखेंगे। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, एक्स वाई लिखेंगे प्लस उसके बाद क्या लिखेंगे, वाई जेड लिखेंगे, उसके बाद क्या लिखेंगे, जेड एक्स, ठीक है। ये हमने ऑर्डर में लिख दिया upon x y z equal to क्या है, वन अपॉन ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ठीक है। तो अब देखिए हम क्या करेंगे, इसके आगे थोड़ा सा हम यहाँ पर क्या करेंगे, आप समझिएगा थोड़ा, हम यहाँ पर क्या करेंगे, लेट ये जो टर्म है ना ये, इसको हम क्या मानेंगे, let x y plus y z plus z x equal to k, और ये जो एक्स वाई जेड है इसको हम क्या मानेंगे, 2022 के। अब ऐसा क्यों माने हैं, देखिए अगर हम इसको डिवाइड करेंगे इन दोनों को, इन दोनों को डिवाइड कीजिए, किसको, इसको और इसको डिवाइड कीजिए, देखिए x y plus y z plus z x upon x y z है ना, ये है। फिर इसके बाद क्या है, ये के है, इसके यहाँ के है, फिर ये क्या है आपका 2022 के, ठीक है। तो ये के के कैंसिल हो गया तो क्या आ रहा है आपका वन अपॉन ट्वेंटी ट्वेंटी टू, यही तो आ रहा है ना, सेम चीज आ रहा है ना। तो हमने लेट यहाँ पर क्या माना, x y plus y z plus z x को हमने क्या माना है, के माना है, और एक्स वाई जेड को हमने क्या माना है 2022 के, ठीक। तो अब हमारा पहला इक्वेशन क्या था, पहला इक्वेशन था x plus y plus z equal to 2022। ये हमारा पहला क्वेश्चन था, इसका यूज नहीं हुआ है, हम अभी जो भी कुछ भी ये लेकर आए हैं सेकंड इक्वेशन की हेल्प से लेकर आए हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर हमने इसको क्या माना है, ये वाला दोनों चीज आप लिखिए यहाँ पर, इसको हमने लेट क्या माना है, x y plus y z plus z x, इसको हमने माना है, इसको हमने माना है के, और ये जो एक्स वाई जेड है इसको हमने माना है 2022 के, ठीक है। अब इन तीनों पर थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए, जो तीनों इक्वेशन आए हैं कौन से, एक ये, दूसरा ये और तीसरा ये, ये बिल्कुल आपसे कि-, आपका किससे सेट हो रहा है मैं आपको बता दूं। आप क्लास टेंथ में पढ़े होंगे, जैसे कि अगर आपका क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रूट्स होते हैं, अल्फा और बीटा, ठीक है, दो रूट्स होते हैं ना, अल्फा बीटा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कई क्वेश्चन आपने क्वेश्चन किए होंगे कि आपको, आपके पास दो रूट दिए हुए हैं तो आप एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाइए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाइए। अगर दो रूट्स दिए तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने का क्या तरीका होता है, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta equal to zero, ये तरीका होता है अगर अल्फा बीटा रूट्स हैं तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने का ये फॉर्मूला है, ठीक है ना। अच्छा, अगर मान लीजिए अगर आपका क्यूबिक इक्वेशन है, क्यूबिक इक्वेशन यानी कि अल्फा, जैसे क्यूबिक, क्यूबिक इक्वेशन अगर आपको बनाना हो, आज जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन में दो रूट है अल्फा बीटा, तो क्यूबिक इक्वेशन में तीन रूट्स होते हैं अल्फा बीटा और गामा, ये होते हैं ना तीन रूट्स किसके, क्यूबिक इक्वेशन के। तो अल्फा बीटा गामा आपका क्या है, रूट्स है। तो क्यूबिक इक्वेशन बनाने का क्या तरीका होता है इसमें, जैसे कि यहाँ पर क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने का ये फॉर्मूला है, उसी तरीके से क्यूबिक इक्वेशन बनाने का भी फॉर्मूला होता है अगर अल्फा बीटा गामा दिया है तो। तो क्या तरीका होता है, x cube minus alpha plus beta plus gamma x square plus alpha beta, देखिए इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से ये हटा दूं, ये क्लास टेंथ का ही बताया जा रहा है, अल्फा बीटा और क्या रहता है, beta gamma plus gamma alpha bracket close x minus alpha beta gamma equal to zero. ये जो फॉर्मूला बना है ना, ये क्यूबिक इक्वेशन बनाने का तरीका है, ठीक है। अगर हमारा अल्फा बीटा गामा ये तीन रूट्स दिया है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर देखिए, अगर आप यहाँ पे देखेंगे कि अगर आपका पास, और ये एक चीज और समझ लीजिए कि अगर क्यूबिक, जैसे कि यहाँ पर मैंने क्या बताया कि अगर अल्फा बीटा गामा तीन रूट्स हैं तो हमको क्यूबिक इक्वेशन बनाने का ये फॉर्मूला होता है। अगर अल्फा बीटा गामा का वैल्यू दिया है तो यहाँ पे आप रख दीजिए, इस यहाँ पर रख दीजिए तो ये क्यूबिक इक्वेशन हमको मिल जाएगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो आपने क्लास टेन में पढ़े हैं कि अगर क्यूबिक इक्वेशन दिया है तो क्यूबिक इक्वेशन जब देता है तो आपको तीन चीजें निकालनी होती हैं। जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया रहता है तो आप दो चीज निकालते हैं ना, सम ऑफ the root और प्रोडक्ट ऑफ the root. उसी तरह से क्यूबिक इक्वेशन जब दिया रहता है तो उसमें हम तीन चीजें निकालते हैं। पहला क्या निकालते हैं, सम ऑफ रूट्स, जो कि होता है alpha plus beta plus gamma, ये निकालते हैं। सेकंड क्या निकालते हैं, sum of product of roots taken two at a time. तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ये होता है alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, ये निकालते हैं। तीसरा क्या निकालते हैं, product of the roots, product of roots जो कि होता है आपका अल्फा बीटा गामा। तीन चीजें आप निकालते हैं, पहला निकालेंगे alpha plus beta plus gamma, ठीक है, और दूसरा क्या निकालते हैं यहाँ पे मैं दूसरे कलर से बताऊँ, दूसरा आप निकालते हैं alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha, और तीसरा आप क्या निकालते हैं अल्फा बीटा गामा। ये तीन चीज निकालते हैं। जब जिसके, जिसको रूट क्यूबिक इक्वेशन का रूट कैसे दिखाते हैं, अल्फा बीटा और गामा से, तो ये तीन चीजें निकालते हैं। अच्छा, यहाँ पे जो रूट्स को डिनोट किया गया है क्यूबिक इक्वेशन वो है अल्फा बीटा गामा। अगर मैं इसी को वेरिएबल चेंज कर दूँ, अगर मैं अल्फा बीटा गामा की जगह एक्स वाई जेड अगर वेरिएबल ले लूँ, अरे सॉरी हाँ yes X Y Z variable, alpha beta gamma roots ही है, हमने एक दूसरा रूट यहाँ पे रूट्स लिया है X Y Z, alpha beta gamma ना लेकर के मैंने एक्स वाई जेड, भाई रूट्स तो वेरिएबल हम कुछ भी ले सकते हैं ना, तो हम यहाँ पर क्या ले लेते हैं कि एक्स वाई जेड हमारा तीन रूट्स है, हमारा एक्स वाई जेड क्या है, रूट्स है, ठीक है, तो ये किसका एक्स वाई जेड रूट्स है, तीन रूट्स है, यानी कि क्यूबिक इक्वेशन ही तो बनेगा। तो एक्स वाई जेड हमारा क्या रूट्स है, किसका, क्यूबिक इक्वेशन का। तो क्यूबिक इक्वेशन देखिए यहाँ पर ये हमारा वैल्यू देखिए ये सब क्या क्या दिया हुआ है, x plus y plus z, ये हमारा हो गया। अगर आप इसको कंपेयर करें किससे, इससे देखिए alpha plus beta plus gamma, यहाँ पर क्या है x plus y plus z, यहाँ पर क्या है आपका X Y plus Y Z plus Z X, यहाँ पर है alpha beta beta gamma gamma alpha, बिल्कुल इसी फॉर्मेट में। और ये एक्स वाई जेड यहाँ पर है अल्फा बीटा गामा, बस यहाँ पर हमारा रूट्स है एक्स वाई जेड और यहाँ पे रूट्स है आपका अल्फा बीटा गामा, ठीक है। अब देखिए इसके आगे आपको क्या समझना है, मैं पेज ऊपर करती हूँ थोड़ा। तो देखिए हम यहाँ पे हमारा जो इक्वेशन जो क्या जो आया है मैं इसको दोबारा लिख दूँ, क्या है x plus y plus z जो दिया है ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू दिया है। दूसरा क्या है X Y plus Y Z plus Z X equal to K माना था, और एक्स वाई जेड को मैंने क्या माना है ट्वेंटी ट्वेंटी टू के, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या मान लेते हैं कि लेट हमारा ये जो एक्स वाई जेड दिख रहा है ना, let X Y Z be the roots of, यहाँ पर देखिए यहाँ पर आप एक ये क्वेश्चन समझ लीजिए कि आप एक नया क्वेश्चन मैं यहाँ पे एक बना रही हूँ कि मान लीजिए कि हमारा X Y Z be the roots of, ये हमारा क्या है क्यूबिक इक्वेशन का है, क्यूबिक इक्वेशन का रूट्स है ये एक्स वाई जेड। तो क्यूबिक इक्वेशन आप कैसे बनाएँगे, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने का क्या तरीका होता है मैंने सब दिखा दिया आपको, उसी तरह से क्यूबिक इक्वेशन बनाने का भी फॉर्मूला एक होता है, वो क्या होता है मैं बता दूँ। वो होता है, देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर हमारा वेरिएबल जो है ना small X Y Z already use हो चुका है, तो क्यूबिक इक्वेशन में भी वेरिएबल रहता है ना, तो वहां पर मैं कैपिटल एक्स यूज करूंगी, आप कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पर स्मॉल एक्स ये अलग है और ये कैपिटल एक्स अलग है, ठीक है। तो क्यूबिक इक्वेशन बनाने का क्या तरीका होता है, एक्स क्यूब माइनस क्या होता है यहाँ पर, यहाँ पर होता है आपका sum of the roots. Sum of the roots बोले तो मैं यहाँ पे इसको, इसको हटा दूं, सम ऑफ the roots मतलब कि ये होता है आपका, ये जो x plus y plus z है ना, एक मिनट, यस ये देखिए वाई लिखा है, ये वाई लिखा है। सम ऑफ द रूट्स का मतलब क्या है, ये चीज लिखना है आपको। एक्स है, देखिए यहाँ कैपिटल एक्स है, यहाँ स्मॉल एक्स है, x plus y plus z, और क्या यहाँ पर होता है कैपिटल एक्स स्क्वायर प्लस उसके बाद क्या होता है, sum of the product of the roots taken two at a time, यानी कि X Y plus Y Z plus Z X और यहाँ पर होगा कैपिटल एक्स। फिर क्या होगा आपका यहाँ पर माइनस, माइनस के बाद क्या होता है product of the root, product of the root क्या है आपका X Y Z equal to zero. ये है फॉर्मूला, ये आपका फॉर्मूला, यहाँ ध्यान दीजिएगा ये कैपिटल एक्स कुछ और है, ठीक है, और ये X small X plus Y plus ये एक्स वाई आपका रूट्स है। हमने ये क्यूबिक इक्वेशन बनाने का फॉर्मूला बताया है, ये तरीका है फॉर्मूला बनाने का, क्यूबिक इक्वेशन बनाने का, ठीक है ना। क्यूबिक इक्वेशन का फॉर्मूला ये होता है, कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो बस अब यहाँ पर ये हमारा क्यूबिक इक्वेशन दिया है, मतलब देखिए एक्स क्यूब माइनस इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है ट्वेंटी ट्वेंटी टू, तो यहाँ पे लिखिए ट्वेंटी ट्वेंटी टू और ये क्या है एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे लिखिए कैपिटल एक्स स्क्वायर है, प्लस पेज थोड़ा मैं ऊपर करूँ, पेज को मैं थोड़ा ऊपर करती हूँ, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, इसकी वैल्यू हमारे पास दी है कैपिटल, सॉरी के दिया हुआ है, और ये क्या है कैपिटल एक्स है, और ये क्या माइनस, और ये क्या है X Y Z. X Y Z की वैल्यू कितनी दी है, ये देखिए ये दी है twenty twenty two K equal to zero हो गया, ठीक है। तो अब बस ये सिंपली फैक्टराइज हो जाएगा हमारा, तो ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है। अब फैक्टराइज देखिए, फैक्टराइज भी हो जाएगा, ये शुरू का दो और लास्ट का दो, इसमें से कॉमन क्या निकलेगा, देखिए ये है एक्स स्क्वायर और ये है एक्स क्यूब, तो एक्स स्क्वायर कॉमन निकालिए तो ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा x minus twenty twenty two plus यहाँ पे कॉमन के ये के है, ये के है, के कॉमन निकालिए तो बचेगा क्या x minus twenty twenty two equal to zero. तो अब इसमें इसमें कॉमन क्या निकल रहा है एक्स माइनस ट्वेंटी टू यहाँ भी है, यहाँ पर भी है, तो ये कॉमन निकाल लीजिए, तो ब्रैकेट के अंदर क्या बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस के बचेगा इक्वल टू जीरो। ये आया हमारे पास, ठीक है। हमारे पास देखिए जो हमारा एक्स वाई जेड जो हमने रूट माना है ना, उसकी हेल्प से हमने एक क्यूबिक इक्वेशन बना लिया। और क्यूबिक इक्वेशन भी अपनी मर्जी से तो बनाया नहीं है, उसका एक फॉर्मूला होता है, क्लास टेन में आप पढ़े होंगे क्यूबिक इक्वेशन बनाने का क्या तरीका होता है। तो ये बना क्यूबिक फॉर्मूला मैंने यहाँ लिख दिया, हमने यहाँ पर रख दिया और हमने देखा कि ये फैक्टराइज भी हो, हो गया। तो फैक्टराइज होने पर देखिए क्या होगा, फैक्टराइज होने पर हमें यहाँ कैपिटल एक्स की वैल्यू मिलेगी, और ये जो कैपिटल एक्स जो है इसकी वैल्यू जो निकलेगी तो तीन वैल्यूज आएंगी, क्योंकि क्यूबिक इक्वेशन है तो क्यूबिक इक्वेशन में हमारे पास यहाँ जो कैपिटल एक्स की वैल्यू आएगी तो तीन वैल्यूज आएंगी, तीन वैल्यूज आएंगी ना, तो वो तीन वैल्यूज ही रूट्स होंगी। देखिए कैसे आप समझेंगे, ये देखिए यहाँ पे दो ब्रैकेट है, इनका प्रोडक्ट जीरो के बराबर है, इसका मतलब ये है कि या तो फिर ये जीरो के बराबर होगा या फिर कैपिटल एक्स स्क्वायर प्लस के ये जीरो के बराबर होगा। तो देखिए यहाँ से आपको कैपिटल एक्स की वैल्यू क्या मिलेगी, ये ट्वेंटी ट्वेंटी टू को इधर शिफ्ट कर दीजिए तो यहाँ से वैल्यू मिलेगी कैपिटल एक्स की ट्वेंटी ट्वेंटी टू, और यहाँ से देखिए क्या मिलेगा X square equal to plus K को शिफ्ट कीजिए तो माइनस के हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, ये स्क्वायर इधर शिफ्ट कर दीजिए, तो स्क्वायर शिफ्ट करेंगे तो देखिए पहले माइनस के ऊपर रूट लगाइए विथ प्लस माइनस साइन, ठीक है, फिर प्लस माइनस, अब देखिए ये माइनस से जो रूट के अंदर माइनस के है इसको हम ऐसे ले सकते हैं रूट के आई हो गया ना। तो यहाँ पर देखिए तीन वैल्यूज एक्स की आई हैं, पहला आया है ये, दूसरा क्या आया है, एक बार इसको पॉजिटिव में लीजिए तो प्लस रूट के आई, तीसरा क्या वैल्यू आया है माइनस रूट के आई। अब इसको माइनस में लीजिए, इसको दो वैल्यूज ये है यहाँ पर, एक ये वैल्यू, तीन वैल्यूज आ गई। तो ये जो तीन वैल्यूज आई हैं, ये कैपिटल एक्स की वैल्यू वो किसकी वैल्यू है? हमारा क्यूबिक इक्वेशन का रूट्स क्या हमने माना था, एक्स वाई जेड, यही रूट्स माना है ना। ये एक्स वाई जेड क्या है, हमारा रूट्स है, लेट हमने लिखा है ऊपर। तो रूट्स का मतलब क्या होता है? रूट्स का मतलब होता है <coughs> एक्स की ही वैल्यूज। इसमें जो मेन हमारा इक्वेशन में जो कैपिटल एक्स है ना उसकी वैल्यूज, इसी को रूट कहा गया है, बस डिनोट किया गया है इससे। इन तीनों वैल्यूज को दिखाने के लिए हमने capital X, sorry small X, small Y, small Z use किया है। कंफ्यूज मत होइएगा, शायद आप मेरा क्वेश्चन समझ रहे होंगे तो कंफ्यूज भी हो जा, हो जा रहे होंगे, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो हमें यहाँ पे Find क्या करना है, one upon x to the power twenty twenty three plus one upon Y का power twenty twenty three plus one upon Z का power twenty twenty three equal to what, ये Find करना है। और हमारे पास ये कैपिटल एक्स की वैल्यूज ये आई है, तो ये एक्स की ही तीनों वैल्यूज है, ये एक्स वाई जेड की वैल्यू, जो रूट क्या है हमारा, रूट हमारा एक्स वाई जेड है। ये देखिए रूट हमारा क्या है, एक्स वाई जेड की वैल्यू है। तो ये जो तीन वैल्यूज आई है ना, तो इसको देखिए आप अलट पलट करके लिखेंगे, इसको एक्स मानिए, इसको इस, जैसे मैं इसको एक्स मान रही हूँ, ये वाली जो वैल्यू है ना ट्वेंटी ट्वेंटी टू, इसको एक्स माना है, स्मॉल वाई की वैल्यू मैंने माना है रूट के आई और जेड की वैल्यू मैंने मानी है माइनस रूट के आई। अब इसी का कॉम्बिनेशन बना दीजिए आप, तो जैसे कि मैंने इसको एक्स माना है ना, इसको स्मॉल एक्स, आप चाहे तो इसको एक्स मान लीजिए, चाहे आप इसको मान लीजिए। तो इसी तीन वैल्यूज को घुमा फिरा के आप एक्स वाई जेड की कितनी वैल्यूज आ जाएंगी, लेकिन आंसर आपका एक ही आएगा। तो मैंने मान लिया कि ये हमारा स्मॉल एक्स की वैल्यू है, ये वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू, तीन वैल्यूज आ गई। तो बस आप इसमें रख दीजिए, ठीक है ना, यहाँ पर रख दीजिए। यहाँ पर रखेंगे तो देखिए क्या होगा, यहाँ पर ये देखिए रखिए वन अपॉन एक्स, एक्स के वैल्यू क्या है, ये है twenty twenty two upon power क्या है twenty twenty three plus one upon Y की वैल्यू क्या है रूट के आई, रूट के आई अब पावर क्या है twenty twenty three plus one upon Z क्या है माइनस रूट के आई होल ब्रैकेट और पावर क्या है ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री। अब इसी को सॉल्व करना है, वैल्यू पे Find करना है, ठीक है। यहाँ पे चलिए सॉल्व करते हैं इसको। तो यहाँ पर ये देखिए ये हो जाएगा one upon twenty twenty two whole bracket power twenty twenty three plus one upon ये क्या है रूट के आई टू the power twenty twenty three. इसको ऐसे ही रहने दीजिए इसको, ठीक है, इसको थोड़ा सा चेंज करना, वन अपॉन, अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये रूट के और रूट आई आई है, ठीक है ना, इनको एक साथ लिखिए। और ये जो माइनस है वन तो सभी में इंटू रहता है, तो इंटू करके माइनस वन इस तरीके से लिख सकते हैं हम। भाई ये आपस में क्या रूट के आई इंटू माइनस वन इसी के तो बराबर है। तो अब इसमें ब्रैकेट लगाइए, क्योंकि ये हमारा पावर दिया है, तो यहाँ पे लगा दीजिए आप पावर। ये आपको समझ में आया, पेज ऊपर करते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये दिया है one upon twenty twenty two whole bracket power twenty twenty three plus one upon root के आई पावर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री प्लस, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए ये बीच में आपका इंटू है, और एक ये टर्म है और एक ये टर्म, ये है माइनस वन। अब पावर 2023 दिया तो देखिए यहाँ पे पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज होगा। क्या यूज होगा कि अगर x into y whole bracket power m है तो जब ब्रैकेट खोलेंगे तो ये पावर m दोनों पे लग जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा x का पावर m into Y का पावर m। यहाँ पर वही चीजें देखिए, इसको x मानिए, ये इसको x मानिए, इसको y मानिए, समझने के लिए। तो ब्रैकेट खोलेंगे तो क्या होगा, रूट के आई, ये देखिए बीच में इंटू है तो इस पर भी रूट लगेगा, माइनस वन पर भी रूट लगेगा, तो रूट के आई का पर पावर 2023 लग गया, इंटू इस माइनस वन पर भी लगेगा, माइनस वन पर भी लगेगा पावर, ठीक है, यही वाला फॉर्मूला यूज हुआ है, ठीक है। आप पेज ऊपर कीजिए, इसमें दो टर्म कैंसिल हो जाएंगे आपस में, ठीक है। ये आया हमारे पास, तो ये one upon twenty twenty two whole bracket power twenty twenty three plus one upon root K I whole bracket power twenty twenty three. अब देखिए इसको समझ लीजिए, ये माइनस वन पर पावर क्या है 2023, अब थ्री क्या है, एफ यहाँ पर लास्ट में थ्री ऑड है, तो माइनस वन पर जो पावर लगा है ना, ये अगर ये एन है मान लीजिए, अगर एन ऑड है ना तो इसकी वैल्यू माइनस वन होती है, अगर ये एन ऑड है। और अगर माइनस वन पर पावर एन है, ये वन कब होगा, जब एन हमारा क्या होगा, इवन होगा, ये इवन होगा तो, तो यहाँ पर ये ऑड है ना, तो इसका प्रोडक्ट क्या होगा, माइनस वन को अगर माइनस वन पर ये जो ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री पावर इसका रिजल्ट निकल के आएगा माइनस वन, यानी कि प्लस, और यहाँ पर क्या आएगा माइनस रूट के आई होल ब्रैकेट 2023, ठीक है, ये आया। अच्छा ये प्लस और ये माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस ये माइनस माइनस हो जाएगा ना, तो यहाँ से मैं इसको डायरेक्ट यहाँ माइनस कर देती हूँ। तो देखिए ये टर्म ये टर्म सेम है, कैंसिल, तो क्या आ रहा है फाइनली, ये आ रहा है। तो आप देख सकते हैं यही इसका आंसर है। हमें सम बताना था ना किसका, ये देखिए क्वेश्चन हमारा जो था ना, ये देखिए यहाँ यही हमें Find करना था ना, ये देखिए यही क्वेश्चन था ना, इसका सम हमें निकालना था। तो हमने यहाँ पर सब एक्स वाई जेड का वैल्यू ये सब रखा, तो इसकी वैल्यू क्या आ रही है, इसकी वैल्यू आ रही है one upon twenty twenty two whole bracket power twenty twenty three. तो ये इसका आंसर है। इस 2nd method में भी यही आंसर आया है, फर्स्ट मेथड में भी आपका यही आंसर था। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से।